क्या अभी भी तुम ये inefficient and no value for money perfumes use करते हो? नहीं भाई, कोबरा के लिए मैं कुछ नहीं बोलूँगा, ये तो किंग रहेगा ही रहेगा। तो आज की वीडियो है नॉन स्पॉन्सर्ड एंड 500 से लेकर 1500 के आपको perfumes बताने वाला हूँ, जो कि बहुत ज्यादा एफिशिएंट है। हाँ मैं मानता हूँ ये वाला बजट कुछ लोगों के लिए ज्यादा हो सकता है, लेकिन मैं अगर तुम्हें एक सिंपल सी बात बताऊँ ना, तो लॉन्ग टर्म में देखा जाए तो जो सस्ते perfume तुम लोग खरीदते हो वो तुम्हें एक्सपेंसिव पड़ेंगे इन वालों से। वो क्यों, वो मैं आगे चल के बताऊंगा, लेकिन ये वाले भाई एक efficient value for money products हैं सारे। सबसे पहला perfume है BEARDO का गॉडफादर। भाई इसकी जो पैकेजिंग है ना मुझे काफी ज्यादा पसंद आई है एंड सबसे सस्ता perfume, वन ऑफ द सस्ता perfume, 500-600 रुपए का आपको रिटेल कहीं भी देखने को मिल जाएगा। 1000 या 1200 रुपए का इसका एमआरपी है। तो आपको यूजुअली ऐसे प्राइसेस में देखने को मिलता है जहां पे कॉम्पिटेटिव हो। इसकी जो पैकेजिंग की मैं बात कर रहा हूँ ना, यहाँ पीछे इसमें ऐसे बो टाई और सूट लगा हुआ है जो बिल्कुल गॉडफादर, अगर आपने मूवी देखी होगी ना तो उसकी हल्की हल्की वाइब देता है। एंड बॉटल भी अगर देखी जाए तो काफी ज्यादा अच्छी लगती है, मेरे बैकग्राउंड से बिल्कुल मैच कर रही है। अब देखो ये तो तुम्हें बेसिक नॉलेज पता ही है कि हर perfume हर जगह के लिए नहीं होता है। तो अगर एक सेरेमोनियल कोई आपको फंक्शनल perfume चाहिए, जैसे आप कहीं बाहर जा रहे हो उस तरीके कोई एक स्पेसिफिक perfume चाहिए, उसमें आप इसको यूज कर सकते हो, क्योंकि स्पेशल ओकेजन के हिसाब से काफी ज्यादा एक अच्छी फ्रेग्रेंस बन जाती है। ऑब्वियसली सिंथेटिक है, इसमें हल्की हल्की आपको वैली स्मेल आएगी, लेकिन आप पांच सौ छह सौ रुपए में इससे ऊपर कुछ भी एक्सपेक्ट मत करना। नोट्स की अगर बात करी जाए तो मिंट, जेरेनियम, लेमन, वेटिवर और मस्क जैसे इसमें स्ट्रॉन्ग नोट्स आपको देखने को मिलते हैं। उनकी कॉन्सेंट्रेशन काफी ज्यादा है क्योंकि ये EDP है और डे परफ्यूम इसके ऊपर बोलें तो EDP में यूजुअली बस इतना डिफरेंस होता है EDT से कि उसमें अगर कुछ क्वांटिटी कम यूज हो रही है EDT में, और जो EDP होती है उसमें थोड़ी सी ज्यादा आपको देखने को मिलती है, जो कि काफी ज्यादा लॉन्ग लास्टिंग बन जाती है। 500-600 में one of the best EDPs है, क्योंकि EDPs भी अब मार्केट में आना स्टार्ट हो गए इसी बजट के अराउंड। लेकिन मैं एक चीज और यहाँ पे आपको बोलना चाहूंगा कि EDPs का ये मतलब नहीं है कि हर EDP, अब जैसे आप डिजाइनर perfumes, फ्रेंच perfumes देख रहे हो तो आपको सेम लॉन्जेविटी टाइप की देखने को मिलेगी, because these are made from synthetic obviously fragrances. तो आपको जिस तरीके का पेमेंट कर रहे हो उनको उस तरीके का आपके पास रिसीव हो रहा है, लेकिन कहीं से भी भाई बुरा नहीं है। इन प्राइस पॉइंट में दिक्कत ये रहती है कि ऑप्शंस अगर हमारे पास कम होते हैं ना तो इसी वजह से होते हैं क्योंकि सिंथेटिक फ्रेग्रेंसेस का यूज होता है। Second perfume on my list is Ram Silver from the house of Lattafa. काफी ज्यादा aromatic vanilla and fruity based perfume है। और ये ना सबसे अच्छी बात है कि भाई यूनिसेक्स है, तो अपनी बहन को बोलो भैया पैसे मिलाओ आधे आधे और हमारे लिए ये लेके आओ। ये बजट में थोड़ा सा ऊपर आ जाता है, जो आपको पहले गॉडफादर दिखाया उससे उसका डबल ही मान लो, 1200 से 1300 रुपए का रिटेल हो रहा है। सबके लिंक्स बाय the way मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वहां से तुम लोग जाके आराम से खरीद सकते हो। मेरे हिसाब से ये काफी ज्यादा एक अच्छी फ्रेग्रेंस बन जाती है। Although I don't really like the bottle design, मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आता। मैंने Lakshay thakur वाले चैनल पे वैसे एक वीडियो बनाई है प्रॉपर perfumes के ऊपर, तो आप वो भी जाके देख सकते हो। उसमें से सिर्फ एक ही ये उठाया ताकि आपको एक बजटेड ऑप्शन जरूर देखने को मिल जाए। एक अच्छी बात इसकी और है कि ये ना जेपीजे अल्ट्रा मेल, अगर आपने सुना होगा जीन पॉल गॉल्टियर, उसका एक क्लोन की तरह से आ जाता है। ऑलमोस्ट 85 टू 90% मैं कहूंगा सिमिलर है। मैंने वो सेफोरा में सूंघा था, बस उसका प्राइस देख के मेरा मन नहीं कर लेने का, काफी ज्यादा एक्सपेंसिव perfume है वो। लेकिन हाँ, अगर आपको उस तरीके का कुछ चाहिए, एक नाइट perfume बेसिकली चाहिए ना पार्टीज वगैरह में जाने के लिए, या थोड़ा सा सटल अपने आप को दिखाने के लिए अगर आप कोई फंक्शन में भी जा रहे हो तो उसके लिए ये काफी ज्यादा अमेजिंग बन जाती है। क्योंकि भाई लताफा एक ऐसा छोटा मोटा ब्रांड नहीं है, बहुत टाइम से फ्रेग्रेंसेस बना रहे हैं एंड बहुत ही ज्यादा अच्छे तरीके से ये ना कहीं ना कहीं उनको हूबहू मिमिक कर पाते हैं। यूजुअली लोग इसको विंटर्स में प्रेफर करते हैं, लेकिन भाई देखो हम रहते हैं इंडिया में। अब इंडिया में दिक्कत ये है कि कोई सा भी आप perfume लगाते हो ना, अगर खास करके वो एक्वेटिक या ब्लू perfume है तो वो दो से तीन घंटे मैक्सिमम आपके ऊपर टिकेगा, उसके बाद वो फेड अवे होना लग जाता है। इसमें हमारी कोई गलती नहीं है, वेदर की ही गलती है। तो ये भी कोई एक्सेप्शन नहीं है भाई, ये भी उतना ही टिकेगा, लेकिन जो इसका ऑरा है ना और जो इसका काफी अच्छा प्रोजेक्शन है वो बाकी जो सिंथेटिक फ्रेग्रेंसेज है उनसे थोड़ा सा ऊपर है। सिंथेटिक ये भी है कहीं ना कहीं, बट इतना आपको वैसा वाला टच देखने को नहीं मिलता है जो आपके सर में दर्द कर देगा। सबसे अच्छी बात इनकी ये है कि these are made in UAE। तो यूएई की जो फ्रेग्रेंसेज होती है थोड़ी सी प्राइस ही होती है क्योंकि वो इंटरनेशनल फैक्टर आ जाता है। And UAE one of the best producers है आफ्टर ऑब्वियसली फ्रेंच perfumes, जो काफी अच्छी फ्रेग्रेंसेज बना रहे हैं आजकल। And I don't really like the bottle. हाँ इसका ढक्कन अच्छा है, बाकी सब I hate to be honest, but हाँ क्या करें भाई, टॉप फाइव में इसको रखना बनता ही था क्योंकि जो इसका ऑरा है ना वो पैसे देने लायक है। थर्ड फ्रेग्रेंस आ जाती है मेरे पास from the house of Bella Vita Luxury CEO man, and ये काफी ज्यादा पॉपुलैरिटी अभी इसने रिसेंटली गेन करी है। चार सौ से पांच सौ रुपए का ही रिटेल करता है आफ्टर डिस्काउंट जो आपको देखने को मिल जाएंगे। एंड जो ब्रांड है वो बोलता है कि चार से छः घंटे की लॉन्जेटिविटी है। मैं वैसे अग्री नहीं करता, उससे दो से तीन घंटे अगेन जैसा कि मैंने आपको पहले बताया because of the tropical weather ये उतना ही टिकने वाला है। बॉटल भी मुझे इतनी कुछ खास नहीं लगी, बिल्कुल सिंपल सी बॉटल है, ज़्यादा इसमें कुछ नहीं है। But if you want something जो आप डेली फ्रेग्रेंस कैरी कर पाओ और थोड़ी सी ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग हो, काफ़ी अच्छी हो, उसके लिए तुम लोग जा सकते हो CEO MAN में, कोई दिक्कत की बात नहीं है। नोट्स की अगर बात कर ले तो लेमन स्पाइसी फ्रूटी नोट्स है। अगेन देखो मुझे ना फ्रूटी फ्रेग्रेंसेस ज़्यादा पसंद क्योंकि इसलिए आते हैं उसमें वेरिएशंस काफ़ी ज़्यादा आती हैं। अगर आप कोई ऊद बेस्ड perfume लगा रहे हो तो वो सबको पता है कि उसमें कहीं ना कहीं ऊद का जो प्रोजेक्शन है वो कहीं ना कहीं आएगा। इनमें थोड़ा सा अलग होता है क्योंकि फ्रूट्स इतने सारे होते हैं, अलग अलग you know ऐसे स्मेल करने के मौके मिलते हैं, तो वो काफी ज्यादा अच्छा हो जाता है। अगर आपको ऑफिस के लिए कोई फ्रेग्रेंस चाहिए, अगर आप जाने वाले हो कभी इंटर्नशिप वगैरह में या फिर वाइवाज में अगर एक इंप्रेशन जमाना है प्रॉपर, उसके लिए बिल्कुल परफेक्ट एक फ्रेग्रेंस बन जाएगी। एंड टू बी ऑनेस्ट मेरे पास ये तीन चार महीने से पड़ा हुआ है। मेरे पास बहुत पहले तीन इनके फ्रेग्रेंसेज आई थी फॉर अ ब्रांड कोलैबोरेशन, लेकिन मैं इसको सबसे ज्यादा यूज इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि मुझे ये सबसे बढ़िया लगा था। एंड अगर बात करें इसके टेस्टर पैक भी आते हैं तो भाई अगर आपको सस्ते में कुछ चाहिए ना तब आप खरीद सकते हो। मैं सबके लिंक्स डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। This is not a sponsored video भाई, क्योंकि स्पॉन्सर वाले ये नहीं बोलते कि तुम बाकी प्रोडक्ट्स भी दिखा दो हमारे साथ साथ। सो या वैल्यू फॉर मनी है, चार सौ पांच सौ में आपको और कोई भी ऐसा फ्रेग्रेंस देखने को नहीं मिलेगी जो फ्रूटी है एंड इतनी कम सिंथेटिक फ्रेग्रेंस आपको प्रोवाइड करेगी। फोर्थ फ्रेग्रेंस आ जाती है Zara Man Night Pour Homme two. Pour Homme two ध्यान रखना क्योंकि इसका जो है ना इसमें काफी सारे आते हैं, पोर ऑम फिर थ्री और टू। तो मैं जो आपको रिकमेंड कर रहा हूँ वो मेरे हिसाब की है भाई, बहुत पुरानी फ्रेग्रेंस है, दो हज़ार सत्रह से मेरे पास ये वाली बॉटल पड़ी है एंड मैंने देखो खत्म भी नहीं करी, इतनी ज्यादा लगाई भी नहीं है, लेकिन मैं इसकी स्मेल को ना कभी कभी ऐसे रूम फ्रेशनर की तरह यूज कर लेता हूँ क्योंकि इतनी ज्यादा क्लासी है। उस टाइम पे जब मैंने ली थी ना, अब तो देखो खैर पैकेजिंग में उन्होंने अपडेट कर दी है, पहले ये इस तरीके की आती थी, उस टाइम पे मेरे पास नौ सौ रुपए की आई थी। अब थोड़ा सा अगर you know price बढ़ा दिया हो तो तुम लोग सेल्स पे जो ज़ारा की आती है वहां पे ट्राई कर सकते हो, इसी रेंज में मिल जाएगी तुम्हें। फ्रेग्रेंस की बात करूँ तो सिट्रसी एरोमेटिक फ्रेग्रेंस है एंड भाई अगर क्लासी फ्रेग्रेंस का मजा लेना है ना तो नाइट पोर होम में बिल्कुल इन्वेस्ट करना। देखो ये ना डे पार्टीज के लिए इतनी ज्यादा अच्छी नहीं है, लेकिन अगर तुमने इसको नाइट पार्टीज में पहन लिया, खास करके एक ब्लैक शर्ट के साथ या फिर डार्कर क्लोथ्स, ये आपकी पूरा जिम्मा भाई खुद से ले लेगी, कॉम्प्लीमेंट आपको काफी ज्यादा लेके आएगी। आउट ऑफ द लॉट मुझे इसकी सबसे ज्यादा क्लासी फ्रेग्रेंस लगती है, बाकियों की भी अच्छी है, बुरी नहीं है, लेकिन ना वो थोड़ी सी फ्रेग्रेंस इस तरीके की है जो कि काफी ज्यादा फ्रूटी हो या फिर थोड़ी सी बिल्कुल ही स्ट्रॉन्ग वाली हो। ये थोड़ी सी सटल टाइप की। एंड हाँ, जो महंगे perfumes आते हैं ना, कहीं ना कहीं वो वाला हल्का सा इसमें टिंच आपको देखने को मिलने वाला है, क्योंकि वो अगर आप पहन के जाओगे तो उसमें ना एक अलग ही वाइब होती है। अगर मेरी मानो तो अगर आपका बजट बहुत ही ज्यादा कम है ना, या फिर चार पांच हजार रुपए अगर आपके पास है, तो आप कभी ना कभी एक बार ऐसी महंगी perfumes को जरूर ट्राई करना, सो that आपको डिफरेंस पता लगे। या अगर कुछ भी नहीं करना, सिर्फ सेफोरा जाओ और वहां पे जाके ट्राई कर सकते हो, वो बिल्कुल फ्री होती है, कोई दिक्कत की बात नहीं, लेना ना लेना आपके ऊपर है। But this is also EDP and मेरे हिसाब से एक classy perfume. To be honest 2023 में इसका थोड़ा सा ट्रेंड कम हो गया एंड स्टोर्स पर भी ना मैंने इतनी ज्यादा देखी नहीं है। अगर आपको मिल जाती तो किस्मत की बात है। वो इस वजह से है क्योंकि ज़ारा ने ना 2023 में, 2023 या 21 22 में भी इतनी सारी फ्रेग्रेंस की लिस्ट निकाल दी कि बंदे कंफ्यूज हो गए कि ले तो ले क्या। फ्रेंच perfumes के कहीं ना कहीं you know आसपास आ जाए ऐसा कुछ, वो भी बजट में आप देख रहे हो, तो ये वाली फ्रेग्रेंस जरूर ट्राई करना भाई। लॉन्जिटिविटी की अगर मैं बात करूँ तो मॉडरेट है, बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन भाई इंडिया में रहकर हम और एक्सपेक्ट कर भी क्या सकते हैं। यहाँ पर गर्मी पड़ जाएगी तो वो ऑटोमेटिकली जो फ्रेग्रेंस है ना वो उड़ती रहती है, तब आते हैं कि बेस नोट कितना स्ट्रॉन्ग है, उसके बाद पता चलता है फ्रेग्रेंस का। Last and out of the lot सबसे अमेजिंग perfume जो मुझे लगती है भाई, इसको बीट करना बजट में नामुमकिन है। And I am talking about Ajmal silver shade. अगर आपने सुना है ना क्रीड सिल्वर माउंटेन जो कि बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव perfume आता है, उसका कहीं ना कहीं ये क्लोन है। 900 से 1000 रुपए में आपको ये देखने को मिल जाएगा। एंड मैं सेल की बात कर रहा हूँ, सेल में अगर नहीं हो बाई चांस तब भी आप इसको भाई मिस मत करना, क्योंकि अगर बजट में एक बम फ्रेग्रेंस चाहिए, बम फ्रेग्रेंस चाहिए ना तो ये वाली है।
What?
काफी लोग ना कभी-कभी भूल जाते हैं, जैसे उनको कोई सस्ता perfume या सस्ता ब्रांड देखने को मिल जाता है कि भाई लताफा, अजमल, अरमाफ, ये ऐसे एक्सपेंसिव perfumes का बजट बायर को एक ऐसा क्लोन ला के देते हैं जो कि काफी ज्यादा उसको मिमिक कर देता है एंड आपकी भाई जेब भी बिल्कुल खाली नहीं होती एंड खास करके उसी टाइम पर आप एक एक्सपीरियंस ले सकते हो, if not the best. Fragrance की अगर बात करें तो सिट्रस, वुडी और काफ़ी ज़्यादा पाउडरी फ्रेश फ्रेग्रेंस देखने को मिलती है। teenagers के लिए मेरे हिसाब से काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग बन जाती है बिकॉज ऑफ द फैक्टर कि ये लाइवली माहौल के हिसाब से ना बिल्कुल सेट फ्रेग्रेंस है एंड मेरे हिसाब से उस लाइवली माहौल को पूरी लिस्ट में कोई सा भी perfume बीट नहीं कर सकता। इसके अलावा मैं पर्सनली इसको ना काफ़ी ज़्यादा यूज़ करता हूँ बिकॉज ऑफ द फैक्टर कि ये सिल्वर माउंटेन का क्लोन है एंड मुझे इसकी जो प्रोजेक्शन है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है। प्रोजेक्शन का सिंपल ही मतलब होता है कि कितनी दूर तक आपका ये जो perfume है प्रोजेक्ट कर रहा है उस फ्रेग्रेंस को। सो या दिस मीन्स कि इसकी जो लॉन्जिटिविटी है वो भी बिल्कुल नॉर्मल है, एवरेज है, बहुत ज़्यादा अमेजिंग नहीं है। लेकिन हाँ, अगर आप कपड़ों पे स्प्रे करते हो इसको तो ये थोड़ा ज़्यादा टिक जाता है, अगले दिन तक आपको स्मेल आ सकती है उसकी। एंड इसकी जो बॉटल है ना कहीं ना कहीं टॉम फोर्ड के जो perfumes होते हैं उसकी तरह दिखती है, क्योंकि ये बिल्कुल ऐसे लंबा सा कर दिया, यहाँ तक टॉम फोर्ड आ गई, उसके ऊपर ढक्कन लगा देते हैं वो यूजुअली। लेकिन वो काफ़ी एक्सपेंसिव है भाई, आठ दस हज़ार से तो वो स्टार्ट ही होती है मेरे ख्याल। इन सब perfumes के मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिए। Don't forget to subscribe to channel, क्योंकि भाई इन सबको लाने में, इनकी स्क्रिप्ट लिखने में, सब कुछ करने में बहुत मेहनत लगी है। अगर आप सब्सक्राइब करोगे तो दिल से भाई खुशी होगी। इतने लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया तो थोड़ा सा बुरा लगता है, सो डोंट फॉरगेट सब्सक्राइबिंग. बाकी अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर कर देना, क्योंकि YouTube है ना दूसरे लोगों तक भी ये वीडियो पहुंचाएगा जो बजट बायर्स हैं, teenagers हैं, उनके लिए काफ़ी एक अमेजिंग perfume चॉइसेस बन जाएंगी। आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हो इंस्टाग्राम पे भी, तो आप लोगों से मिलूंगा मैं नेक्स्ट वीडियो में। Till the next time, stay sexy, stay stylish, see you guys in the next one, bye bye.